हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं mix veg. तो मैंने लिए हैं आलू, गाजर, ये मसाला है, ये हरी मिर्च, टमाटर और ये हरा प्याज है और ये सेम है और ये है शिमला मिर्च। तो आज सारी सब्जियों को मिक्स करके हम सब्ज़ी बनाएँगे। मिक्स सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है और लोहे की कढ़ाई में बनाएँगे। तो ये हमने लोहे की कढ़ाई गैस पे चढ़ा दी है और उसमें तेल डालेंगे। लोहे की कढ़ाई में सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है और ये फ़ायदेमंद भी होती है। तो अक्सर घरों में लोहे की कढ़ाई सबके घरों में होती है और सब्ज़ी भी लोहे की कढ़ाई में खानी चाहिए। इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और सेहत के लिए भी अच्छी होती है। तो हमने कढ़ाई में तेल डाल दिया है। तेल गरम होने देंगे थोड़ी देर। तेल जब गरम हो जाए तो इसमें जीरा डालेंगे। सबसे पहले जीरा डाल देंगे। जीरा पकने के बाद में प्याज डालेंगे। ये मैंने हरा प्याज लिया है, कांदा लिया है। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी में। एक बार ऐसे बना के देखिए मेरे तरीके से, बहुत अच्छी सब्ज़ी लगती है। तो मैंने हरा प्याज काट लिया था। तो जो कांदा है वो उसको मैंने अलग काटा है, जो हरा हरा है प्याज उसको मैंने अलग काटा है। ये है हरी मिर्च, हरी मिर्च डाल देंगे और अच्छे से पकाएँगे। इस तरह से सब्ज़ी बना के देखिए एक बार मेरे तरीके से, बहुत अच्छी लगती है। तो ये मैं प्याज पका रही हूँ। प्याज को अच्छी तरह से सुनहरा भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे टमाटर। ये टमाटर है, मैंने दो टमाटर लिए थे। सारी सब्जियों को मिक्स करके सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो टमाटर हमने डाल दिए हैं। और ये मसाले हैं, मसाले मैंने वही, ये मसाले डेली के वही हैं, हल्दी और मिर्च और धनिया पाउडर और मसाला, गरम मसाला। ज़्यादा मैंने कोई अलग से मसाला नहीं लिया है, बस वही जो डेली घरों में यूज होता है वही है। इसमें टेस्ट तो सारा सब्जियों का है, सारा सब्जियों का टेस्ट आएगा। ज़्यादा मसाले वसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, बस जो नॉर्मल घर में होते हैं डेली यूज के लिए उसी से बनाएंगे। तो हमने हरा प्याज डाल दिया है इसमें अब, और ये गाजर भी डाल दिया है। तो चलाते जाएंगे, चलाते जाएंगे अच्छे से।
धीरे धीरे सारी सब्जियों को ऐड करते जाएँगे। ये हमने सेम डाल दिया है। सेम से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। सेम डाल दिया है और चलाते जा रहे हैं। गैस को हमने तेज़ ही रखा है। ये है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च मैंने चार लिए थे और ढाई सौ ग्राम सेम थी और थोड़ी सी गाजर, दो गाजर थी लंबी लंबी और थोड़ी सी मैंने आलू काटी थी। आलू भी इसमें डालना है, आलू तो मेन चीज़ है। आलू के बिना तो सब्ज़ी अधूरी रहती है। आलू तो हम ज़रूर ही डालेंगे। अब हमने सारी सब्जियों को डाल दिया है। अब अच्छे से चला देंगे। चलाने के बाद में अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। कोई ज़्यादा खाता है, कोई कम खाता है। तो अभी हम तो मीडियम डाल रहे हैं, दो चम्मच नमक डालेंगे इसमें। ये चलाएँगे अच्छे से। अच्छे से मिक्स करके हम इसको ढक के पकाएँगे। ढक के पकाने से सब्ज़ी बढ़िया पकती है। और हाँ इसमें हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे कि हमने जो सब्ज़ियाँ डाली हैं वो पानी छोड़ती हैं। तो इसलिए हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, इसमें हमको सूखा ही बनाना है। तो ये हम खोल के देख रहे हैं, एक बार चलाएँगे। तो ये सब्ज़ियाँ हमारी पकने लगी हैं, इसको चल, खोल के चला देंगे और फिर से ढक देंगे इसको। तो हम पानी में ये बस पानी नहीं डालेंगे, अब जिसको थोड़ा सा रसीली खानी है तो वो पानी डाल सकता है, नहीं तो इसका टेस्ट ऐसे ही अच्छा आता है। तो हमने एक बार बंद कर दिया था, अब दोबारा से इसको खोल के देख रहे हैं सब्ज़ियाँ पकी हैं या नहीं। देखिए सब्ज़ी पक गई है अच्छे से। सब्ज़ी पक जाए उसके बाद में अब उसको ढकिएगा नहीं, खुला ही पकाइए। खुला पकाइए, जो जितना भी मॉइस्चर इसमें निकल रहा है सब्जियों में वो सारा सूख जाए। तो हम इसको तेज़ आंच में ही पकाएँगे, क्योंकि जो शिमला मिर्च होती है ना बहुत पानी छोड़ती है, तो इसलिए तेज़ आंच में पकाएँगे तो पानी बहुत जल्दी सूखेगा। तो अब सब्ज़ी मेरी सूख गई है और मैंने बारीक धनिया, हरा धनिया काटा था, ऊपर से धनिया डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आया है और सब्ज़ी देखने में बहुत टेस्टी लगी। ये देख, लोहे की कढ़ाई में सब्जी का कलर थोड़ा सा डार्क हो जाता है, लेकिन सब्जी बहुत अच्छी लगती है। ये देखिए दोस्तों, हमने थाली में निकाल दिया है। देखिए, आप सभी के लिए है। देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है इसको। देखिए एक एक चीज़ सारी दिख रही है और सूखी सब्जी बनी है तो बहुत ही टेस्टी है। तो एक बार इस तरह से बना के देखिए दोस्तों, बहुत टेस्टी लगती है। मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे आइडिया मैं देती रहूँगी। इसके लिए चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो आप मेरी वीडियो आपको मिल जाएगी। तो thanks for watching.